पहली बात तो यह है कि Classes offline हो रही हैं जो लोगों की Classes online화odki हो रहे हैं वो सब हम जो है वो MBK मारध्यम से ही हो रहे हैं अभी यह जो स्टूडेंट्स डिमांड कर रहे हैं वो एक्जाम्स हैं जो कि मेय या जून में होंगे उसकी बात थाइश आयरी है और उनकी तो सब क्लासे ऑफलाइन होई है हो सकता है कहीं पर आट-दस दिन की क्लास होई होगी ऑनलाइन होई होगी और अभी स्टूडेंट्स की बहुत ज् दिली से बाहर है कितने क्लासे में नहीं आप आ रहे हैं यह तो एक डेटा है जो स्टडी करने की ज़रूरत है तो इस पे जो ऑफलाइन है देखो जाना तो ऑफलाइन पर पढडने ही वाला है सबको ऐसा तो हो नहीं सकता कि आपना मन बना लेना चाहिए उफलाइन अपीर ह चाहूंगा कि भूख हर्ताल को छोड़ दो यह ठीक नहीं है अपना आराम से पढ़ाई कीजिए एक्जाम की तैयारी कीजिए आपके साथ अच्छा होगा यह समय कोई हर्ताल करने का थोड़ी है यह तो युनिवस्टी में पढ़ने का समय है अच्छा करने का समय है आप अपन देखो युनिवस्टी जो है उसमें सबसे जरूरी है हमारे अपने A students यह है तो युनिवस्टी है बिना स्टूडेंट से कोई युनिवस्टी नहीं होती है वो हैं तो हम लोग है टीचर्स है इसलिए लेकिन उनकी मांग जो कर रहे हैं वो वास्तम में उसमें कितना तर्क है कितना उसके अंदर वास्तम में सबस्टांस है यह देखने के लिए examination division है वो सारे data को analyze कर रही है उनकी meetings भी students के साथ हो रही है और वो उसी इस साथ से निरिदन लेते हैं सारी व्यवस्टा को देखते हुए मैं तो अपील करना चाहूंगा कि classes attend कीजिए हरताल बंद कीजिए इससे आपका भी हित नहीं है इसमें हमारा भी खट नहीं है और डैली इनिवर्स्टी का इसा है कि एनने टीकु शयद वो बच्चे ठीक से समझ नहीं रह я समझना चाहान नहीं रही यह एक भारत की सरकार ने सहीद इशा में लिया हुआ है इस से शिक्षा व्यवस्था करनाइए फ़ी में इस को यह एप सूडेंट करेंगे तो च्ट्ट के हित्में है के रही है । उटब रहे गई तीन साल या चार साल कि वाए नहीं होती है जिनको चार साल करना वह चार तो टीन विरोद के लिए विरोद करना आथ बहुत अच्छा कदम नहीं है और आप चलने तो दें स्कुजरा चलेगी तो आपको इसके सकारात्मक परिणाम मिलेंगे शिक्षा में किये गए कोई भी परिवर्तन इमिजिएट परिणाम नहीं देते हैं यह धीरे धीरे देते हैं आकिर बचों को स्किल होनी चाहिए बचों को अलग अलग बहुत सारे नए नए तरह के instruments बनाने होंगे तो शिक्षा विवस्था उसमें काम करेगी students को भरोसा रखना चाहिए कि हम उनके लिए अच्छा ही कर रहे हैं तो बुरा करेंगे यह तो चरो भाशन के लिए बहुत अच्छी बात है भाशन देने के लिए अच्छी बात है साओं दिली उनस्टी के लिए और किसी उनस्टी के लिए बहुत ही शरम की बात होगी कोई बच्चा admission हो गया और उस पर पैसे नहीं है इस कारण वो पढ़न ना पाए मैं कहता हूं पैसे क्यों उसको hostel भी मिलना चाहिए फिर खाने की विरस्था भी करने चाहिए आखिर आपना महत्म होता होगा कोई टिपड़ा त मैं इस lotta मानता कि ऐसा कमूश होगा क्योंकि जिसको शोषऊट पिडे वर्यास करणे ही है और वहमारे क्या कि बता बहुत पता निए बहुत पैसे वाले जो हैं उदेखना से cham और ऑड़े भी नहीं रहे हैं ऐसा भी नहीं कि वो कोई गजब वो कर रहा है वो आज middle class to lowerorang स्विफ्सटीं से च मिट्रक्रामिय के तो कि तीम जो मेहनत कर रहे सिस्टम झाएं। इसमें एक मूलगूत खामी है जो हमको समझने चाहिए। इसमें क्या है भारत में अगर एक ही बोर्ड होता तो हमको merit waste ही करना चाहिए था। ऐसा तो है नहीं बड़ा देश है हमारा आब एक क्या है हमारे एक central बोर्ड है और बहुत सारे स्टीट के अपने-पने बोर्ड कुछ बोर्ट बहुत लिनियंट हैं, तो जो ज़्यादा मार्च देते हैं, उनके बच्चों के एड्मिशन की प्रबिविटी ज़्यादा हो जाती है, जो बोर्ट स्ट्रिक्ट हैं, जो ज़्यादा मार्च नहीं देने में विश्वास करते हैं, उनके बच्चों के एड्मिश कि राज्य हैं कई उनके बहुत सारी बच्चों को करेंगे तो यह समझता हूं हर बच्चे को का चांस की जो इक्वल चांस होगा जितनी वह तैयारी करेंगा उतना दुसरा दर रहता है कि कोचिंग को बढ़ावें मिलेगा जो एक और आती है कोचिंग से देखो यह तो टेस्ट है यह 12th के बेस पे आएगा NCRT की बुक्स से आएगा तो reasonable difficulty का आएगा मैं नहीं समस्ता कि इसमें कोचिंग की बहुत ज़्यादा गुंजाईश रहने वाली है और इस हमारा जो उदेश है वो यह है कि सबको एक opportunity दी जाए same level की equal opportunity दी जाए एक ही ground जिसमें सब लोग केल सकें एक ही नियमों के साथ केल सकें किसी को कोई विशेश इस तरह का फाइदा ना हो कि एक board का student है तो उसके फाइदा हो जाए यह सब इससे कम होगा ऐसी अप्रुक्षा है उससे कोई फरक नहीं पड़ता admission तो देखो जो हमारा भारत की सरकार का reservation system है वो तो वैसे ही लागव होगा SC बच्चों का competition जो है वो जो है general बच्चों से भी होगा और SC की category में भी होगा देखो SC में तो और कोई आ नहीं सकता है SC आएगा ST में ST आएगा लेकिन यह दोनों category के मेरे बच्चे general में तो आई सकते हैं अगर ज़्यादा perform करते हैं उनकी वो तो है उनके पास में उनको कोई नुक्सान नहीं है किसी के तरह से यह तो logic वैसे भी लग सकता है कि बार्वी में हमारे बच्चों के नंबर कम आते होंगे SCST के दूसरे बच्चों के ज़्यादा आ जाते होंगे यह भी तो हो सकता है ना यह तो probability देखो दोनों में रहने वाली है टेस्ट में भी रहने वाली है और merit-based में लेकिन merit-based में नुकसान board किस से आ रहे हो उससे फ सब हम मिलकर ही शिक्षा की दरस्था को चलाने का प्रयास करते हैं क्योंकि MPH का क्या था कि देखे उसको teaching की जब recruitment होती है वहां भी कोई वेटेज नहीं है उसका कोई आवशकता नहीं है ऐसे ही बाकी जगे भी कोई अभी recruitment में कहीं वह चेंज नहीं दाती है और अब क्या MPH होती थी सीदे PhD शुरू कर देते थे आज तो coursework होता है नहीं coursework होता है ना आज कल तो PhD में भी तो coursework है तो ऐसा लगता है कि उसकी कोई खास अबशकता नहीं रही इसलिए सरकार नहीं उसको भाटाया है दिल्ली जो हमारी कोई grant unit थोड़ी कम होने जा रही है पर जितनी प पता नहीं है इसलिए उनके मन में भावाते होंगे अब यह सारी building 60 साल से उपर की हो गई रेनोवेशन चाहिए नया infrastructure चाहिए नई चीजें चाहिए डियू के लिए 21 सदी में university आ गई है 100 साल हमारे पूरे हो रहे हैं तो हमारी आवशक्ताएं भी तो बढ़ी है और बदली ह और buildings अगर हम इनको देखवाल ठीक से नहीं करेंगे इनको तो यह तो बहुत जरदर हालत में आ जाएंगी इन सब के लिए पैसे की अवशक्ता तो है ही ना तो उस पैसे की अवशक्ता के लिए हमने एक माध्यम उसको चुनाए भारत की सरकार का जो हीफा का है और मैं समस्त कोई भी और सरकार इस से अच्छा सिस्टम नहीं बना सकती जिए भीषा बनाया है सबस्प्तों जानकार नहीं है मेरे रिए पेस्टा कि उसकी पूरी जानकार ने तो आपको लगए कर का ये हमें bale ii पर आ जाना चाहिए जैसे चलता था वैसे चलाने की तरफ हमें बढ़ना चाहिए बचों को इसका मन बना चाहिए